गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल के लेक्चर में हमने जुडिशियल एक्टिविज्म या न्यायिक सक्रियता को समझने का प्रयास किया था। आज का हमारा टॉपिक है दबाव समूह, जिसे इंग्लिश में प्रेशर ग्रुप जो कहा, प्रेशर ग्रुप कहा जाता है। आज के लेक्चर में हम दबाव समूह जो हैं, उनके अर्थ को, उसके महत्व और उनकी विशेषताओं को समझने की कोशिश करेंगे। जो राजनीतिक प्रक्रिया है, पॉलिटिकल जो प्रोसेस है, उसमें दबाव समूह जो है, उनका विशेष महत्व है। पहले जो है Pressure groups जो है, इनको बहुत गलत दृष्टि से देखा जाता था। उन्हें ये माना जाता था कि ये डेमोक्रेसी के लिए आ, सही नहीं है, ये डेमोक्रेसी को ख़त्म करने वाला समूह है। लेकिन अब जो है सिचुएशन चेंज हो गई है, बदल गई है और दबाव समूह और हित समूह को एक आवश्यक बुराई के रूप में स्वीकार किया जाने लगा है। वर्तमान में राजनीतिक क्रियाशीलता के लिए पर जो Pressure groups हैं उनको महत्वपूर्ण समझा जाता है, उनको आवश्यक माना जाता है। और राजनीतिक क्षेत्र में जो नीति निर्माण, जो पॉलिसी मेकिंग होती है, एडमिनिस्ट्रेशन है, इस पे जो है इन जो Pressure groups हैं, इनका प्रभाव जो है प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से बढ़ता ही जा रहा है। इसलिए सभी देशों में इन पे, उन पर जो है अध्ययन किया जा रहा है Pressure groups पर। और अमेरिका में तो ये विषय जो है बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गया है। दबाव समूह जो है उनको अलग अलग नामों से बुलाया जाता है, संबोधित किया जाता है, जैसे हित समूह है, गैर सरकारी संगठन, लॉबीज, गुट आदि। दबाव समूह और अन्य संगठन में अंतर होता है। समस्त संगठन जो है वो दबाव समूह नहीं होते और ना ही सारे हित समूह जो है वो दबाव समूह के समान है। आगे हम इनका जो डिफरेंस है उसको समझेंगे। यहाँ हम इतना देख लें कि राजनीतिक दल जो हैं और जो Pressure groups हैं इनमें भी अंतर होता है। राजनीतिक दलों का निर्माण तो व्यापक राष्ट्रीय हितों के आधार पर किया जाता है। राजनीतिक दलों के कुछ सामान्य जो सिद्धांत, उद्देश्य, कार्यक्रम होते हैं उनका संगठन जो है वो व्यापक होता है, जबकि जो Pressure groups होते हैं इनका संबंध विशेष हित समस्याओं से होता है। और दबाव समूह जो हैं वो वे समुदाय हैं जो विशिष्ट हितों की रक्षा के लिए सरकारी नीति को प्रभावित करने के लिए बनाए जाते हैं। आ, क्योंकि मनुष्य जो है उसकी बहुत सारी आवश्यकताएँ होती हैं, बहुत सारे इंटरेस्ट होते हैं और इनकी पूर्ति के लिए वह अलग-अलग दबाव समूहों का निर्माण करता है। तो यहाँ ये समझ लें कि दबाव समूह जो हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज़ नहीं हैं, ना ही वो इलेक्शन में अपने पार्ट जो प्रत्याशी उनको खड़ा करते हैं, बल्कि वह पर्दे के पीछे रहकर राजनीतिक दलों से अपने स्वार्थों की पूर्ति करने का, उनको प्रभावित करने का, उनको सहायता करने का कार्य करते हैं। सिंपल वर्ड्स में हम कहें तो दबाव समूह जो है वो सार्वजनिक नीति को प्रभावित करने के उद्देश्य से जो समूह बनाए जाते हैं, जो ग्रुप्स बनाए जाते हैं, वो ही प्रेशर ग्रुप है।
इनकी परिभाषा को हम देखें तो जो फ्रांसिस कैसल्स है, उनके अनुसार दबाव समूह उसे कहते हैं जो शासकीय कार्यकलापों द्वारा या उनके बिना ही राजनीतिक परिवर्तन लाने का प्रयास करे और जो है, जो स्वयं किसी विधानमंडल में प्रतिनिधित्व प्राप्त राजनीतिक दल के रूप में ना हो। माइनर वीनर जो हैं वो कहते हैं कि दबाव समूह से तात्पर्य एक ऐसे ऐच्छिक रूप से संगठित समुदाय से है जो प्रशासकीय ढांचे से बाहर रहकर सरकारी अधिकारियों के निर्वाचन, मनोनयन और सार्वजनिक नीति के निर्माण व क्रियान्वयन को प्रभावित करने का प्रयास करता है। यानी ये जो डेफिनेशंस हैं उनके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि जो Pressure groups हैं वो एक ऐसा ग्रुप है जिसका उद्देश्य विशेष हितों को, स्पेशल जो हमारे इंटरेस्ट हैं उनको पूरा करने के लिए किया जाता है। यह समूह नैतिक, अनैतिक, प्रत्यक्ष, परोक्ष तरीके से सरकार की नीति को प्रभावित करते हैं और अपने हितों की और स्वार्थों की पूर्ति करते हैं। दबाव समूह जो हैं वो आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक किस और अन्य प्रकार के भी हो सकते हैं। तो जो दबाव समूह जो है इनकी अगर हम संक्षेप में अगर हम इनकी विशेषताओं को समझें तो हम ये कह सकते हैं कि दबाव समूह जो है उनके उद्देश्य जो हैं वो सीमित होते हैं, लिमिटेड होते हैं। शासन पर अधिक अधिकार करने की इनकी कोई इच्छा नहीं होती है। संवैधानिक और असंवैधानिक दोनों तरीकों का स्वार्थ पूर्ति के लिए उपयोग किया जाता है। संगठित Pressure groups जो हैं वो संगठित और असंगठित दोनों हो सकते हैं। राजनीतिक संगठन नहीं तथा सदस्यता जो है इनकी सीमित होती है। लोकतंत्र में ये ज़्यादा सक्रिय होते हैं। तो दबाव समूह जो है इनका संबंध सिंपल वर्ड्स में हम कहें तो विशिष्ट हितों तक सीमित होता है। ये राजनीतिक संगठन नहीं है, ये पर्दे के पीछे रहकर अपना कार्य करते हैं। अब आ, क्या दबाव समूह और हित समूह जो है वो एक ही हैं? तो दोनों में अंतर है। Pressure groups और इंटरेस्ट ग्रुप जो है उनमें दोनों में डिफरेंस है। क्या अंतर है? दोनों में साधनों का अंतर है। हित समूह जो है वो मुख्य रूप से अनुनय साधन को अपनाते हैं, जबकि दबाव समूह जो है वो प्रेशर के तरीके को अपनाते हैं। दोनों के प्रयोग किए जाने वाले प्रभाव में अंतर है। हित समूह शासन क्रिया को प्रभावित करने का लक्ष्य नहीं रखते, यह तो ऐसे ही समूह या अन्य सामाजिक संरचनाओं और प्रक्रियाओं को प्रभावित करते हैं, जबकि जो दबाव समूह है वो राजनीतिक प्रक्रिया अपने हितों के अनुकूल बनाने के लिए कार्यरत रहते हैं। दोनों के नेचर में डिफरेंस है। हित समूह राजनीति से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं होते, जबकि दबाव समूह जो है वो राजनीतिकृत समूह होते हैं। दबाव समूह और लॉबी में अंतर।
दबाव समूह जो है और लॉबी जो है उनमें भी अंतर पाया जाता है। लॉबी जो है दबाव समूह की गतिविधियों में से एक विशेष कार्य में लिप्त व्यक्तियों के समूह को कहा जाता है। यानी लॉबी जो है वो ऐसे व्यक्तियों का समूह है जो विधानमंडल के सदस्यों को अपने समूह के विशेष हितों के अनुरूप मत देने के लिए प्रभावित करने का अभियान चलाता है। इस प्रकार लॉबी जो है एक प्रकार का दबो, दबाव समूह ही है, Pressure group ही है, लेकिन इसका कार्यक्षेत्र जो है वो बहुत ही सीमित और सुनिश्चित होता है। लॉबी केवल विधायकों को ही प्रभावित करने के लिए प्रयत्नशील होती है, जबकि जो Pressure group है वो जो भी राजनीतिक प्रक्रिया है उसको अपने हितों की पूर्ति करने के लिए प्रभावित करने का प्रयास करती है। दबाव समूह और राजनीतिक दलों में भी अंतर होता है। भारत जैसा देश जहाँ पे मल्टी पार्टी सिस्टम है, राजनीतिक दल और दबाव समूह में अंतर करना कठिन है। भारत में विभिन्न जाति और वर्ग के सदस्य अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए इन दबाव समूह को ही राजनीतिक दलों का रूप दे रखा है। दोनों में घनिष्ठ संबंध होते हुए भी, यानी पॉलिटिकल पार्टीज और Pressure groups दोनों में कनेक्शन होते हुए भी दोनों में अंतर है। दोनों दलों के उद्देश्य, जो राजनीतिक दल जो हैं उनके उद्देश्य और कार्यक्रम दबाव समूह की अपेक्षा विस्तृत होते हैं। राजनीतिक दल जो हैं वो चुनाव प्रक्रिया के अभिन्न अंग हैं, परंतु दबाव समूह नहीं होते हैं। राजनीतिक दल संगठित होते हैं, जबकि दबाव समूह जो है वो संगठित और असंगठित दोनों हो सकते हैं। राजनीतिक दल जो है वो विधानमंडल के भीतर और बाहर दोनों जगह कार्य करते हैं, जबकि दबाव समूह जो है वो केवल विधानमंडल के बाहर ही कार्य करते हैं। सक्रियता राजनीतिक दलों की प्रवृत्ति है। दबाव समूह उसी समय सक्रिय होते हैं जब उनकी हितों या स्वार्थों पर कोई आँच आती है। राजनीतिक दल जो है अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए केवल संवैधानिक साधनों का सहारा लेते हैं, परंतु दबाव समूह जो है वो असंवैधानिक साधनों का प्रयोग करने से भी चूकते नहीं हैं। राजनीतिक दलों का जो उद्देश्य है वो सत्ता प्राप्त करना है, सरकार बनाना होता है, जिससे वे अपने कार्यक्रम और नीतियों को लागू कर सके, परंतु दबाव समूह जो है वो अपनी सरकार नहीं बनाना चाहते, वह केवल जो है वो अपने हितों को ही पूरी करना चाहते हैं। दबाव समूह जो हैं अपने स्वार्थों और हितों की पूर्ति के लिए विभिन्न तरीकों का प्रयोग करते हैं। जैसे आमतौर पर इनके द्वारा जो तरीके अपनाए जाते हैं वो है प्रचार और प्रसार के विभिन्न साधनों का उपयोग, अपने पक्ष में आंकड़े प्रस्तुत करना, अपने मत को प्रभावित करना, मत, अपने मत के को प्रभावित करने के लिए सेमिनार, गोष्ठियाँ, वार्ताएँ आयोजित कराना, अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए नैतिक या अनैतिक साधनों का प्रयोग करते हैं, लॉबिंग करते हैं, निर्वाचन में रुचि लेते हैं, प्रदर्शन, आंदोलन करते हैं, जुलूस करते हैं, जुलूस रैली आदि जो है वो करते हैं। तो आ, राजनीतिक ये है दबाव समूह। और कल जो है, कल के लेक्चर में हम भारतीय में, भारत में जो दबाव समूह है उनकी विशेषताएँ और दबाव समूह कितने प्रकार के हैं, भारत में दबाव समूह किस तरह से कार्य करते हैं, उनको समझने का प्रयास करेंगे। Thank you so much.